बिहार के पूर्व मंत्री ब्रिज बिहारी प्रसाद हत्यकांड में सुप्रीम कोट का बड़ा फैसला मुन्ना सुकला और मंटू तिवारी को आजीवन कारावास राजन तिवारी समय 6 आरोपी बरी सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में विजय कुमार शुकला और मुन्ना शुकला और उनके सही होगी मंटू तीवारी को उम्रकेट के सजा सुनाई दोनों को 15 दिन में सरेंडर करने को कहा गया है कोट ने सुरजभान, राजन तीवारी समेचे आरोपियों को बरी करने वाले हाई कोट के फैसले को बरकरा रखा 2009 में पटना के विशेश अदालत में मुन्ना शुकला, सुरजभान, राजन तीवारी, मंटू तीवारी, मुकेश सिंग, डलन सिंग, कैप्टन सुनिल सिंग, राम निरंजन चौधरी को उम्रकेट के सजा सुनाई थी 2014 में पटना हाई कोट ने सबूतों को नाकाफी बताते हुए, सब को बरी कर दिया था 13 जून 1998 को राबडी देवी की सरकार में मंत्री, रजबिहारी प्रसाथ की उस वक्त खत्या कर दी गए थी, जब वो इलाज के लिए IGI MS में भरती थी दोशी ठेड़ाए गए पूर विधायक मुन्नाशुकला आरचेडी में है, जिनके उपर आरोप तै हुए हैं, वो नियाले में अपना पक्ष रखेंगे, कानून का फैसला है, अब नियाले का तो इस पर जवाब दिया जाएगा 2014 में आरोपियों को बरी करने के पटना हाई कोट के फैसले के खिलाब ब्रिच बिहरी परसाद की पतनी रवमा देवी और सीवियाई ने सुप्रीम कोट में यचिका दाखिल की थी ABP News आपको रखे आगे